तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, मैं अपने चैनल पर ज़्यादातर वीडियोस आपको देता हूँ यूपीआई से रिलेटेड या फिर कोई भी पेमेंट फ्रॉड से रिलेटेड। तो आपने देखा होगा कई सारे दिनों से ये वीडियो नहीं आ रही है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं KYC fraud को लेकर, जो कि एक महिला के साढ़े चौदह लाख रुपए उसमें चले गए हैं KYC fraud से। तो आप जानेंगे इस वीडियो में कि कैसे आप उस KYC fraud से बच सकते हैं। तो हेलो वेलकम दोस्तों, मैं हूँ आशीष, आप देख रहे हैं techno pathshala. तो बिना किसी देरी के आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये अहमदाबाद की एक लेडी थी जिनकी उम्र अड़तीस साल है। उनके अकाउंट में लगभग चौदह लाख अंठावन हज़ार कुछ रुपए थे, जो कि उनको फ्रॉड हुआ है केवाईसी के थ्रू। मतलब एक कॉल आता है कि भाई आपकी केवाईसी कंप्लीट नहीं है मैम, आप अपना केवाईसी कंप्लीट करने के लिए मैं आपके फ़ोन पर एक मैसेज भेज रहा हूँ, उसे आप पे फिलअप कर देना है, उसमें अपनी अकाउंट डिटेल्स जितनी भी और उसके बाद एक ओटीपी आएगा, जिसके बाद आपकी केवाईसी डिटेल कंप्लीट हो जाएंगी। तो ऐसा ही उन्होंने किया और उसके बाद उन्हें फ्रॉड हो गया। तो सबसे पहले एक चीज़ बता दूं, कोई भी बैंक कोई भी ब्रांच आपसे कभी ये नहीं कहती है कि हम फ़ोन लगाएंगे आपको तो फिर आप अपनी KYC डिटेल्स उस पर अपडेट करना। तो आप ऐसे किसी भी कॉल्स को फॉलो मत कीजिए, सब कॉल से बचिए, ऐसी किसी भी कॉल के पीछे मत भागिए कि आपको मतलब फ्रॉड हो जाए। आपके ऊपर कॉल ऐसे भी आ सकते हैं कि आपको इतने का कैशबैक लगा है, कैशबैक क्लिक करने के लिए आप ये कर सकते हैं, तो ऐसे भी आप फ्रॉड में जा सकते हैं। तीसरी चीज़, पेटीएम से भी कई सारा फ्रॉड हो रहा है। पेटीएम के थ्रू भी ऐसा ही मतलब KYC के लिए कॉल आ जाता है कि आपकी KYC कंप्लीट नहीं है, आपको अपना वॉलेट अनलॉक करने के लिए यहाँ आना होगा और मुझे आपकी डिटेल देनी होगी। चलो मैं तो मानता हूँ कि हाँ चलो ठीक है, मानते हैं केवाईसी होता है, लेकिन ऐसा फ्रॉड हो जाए ऐसा तो कोई पता ही नहीं कर सकता ना। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ऐसे किसी भी फ्रॉड से बचने के लिए आपको मैं कुछ टिप्स दे रहा हूं जिसके ज़रिए आप ऐसे फ्रॉड से बच सकते हैं। आपके पास पहली चीज़ कि आपके पास कभी भी कोई भी फ़ोन आ जाए, कोई भी मैसेज आ जाए, उस पर कहें कि आप अपना ओटीपी बताइए या फिर इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, तो सबसे पहले आपको कोई भी फ़ोन को फॉलो नहीं करना है, किसी के कहने पर आकर अपनी बैंक अकाउंट डिटेल्स कहीं भी रजिस्टर्ड नहीं करनी है या फिर सेंड नहीं करनी है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, या आपके पास कोई व्हाट्सएप पर लिंक आती है, आपके पास कोई मेल आता है या फिर आपके पास टेक्स्ट मैसेज के थ्रू कोई लिंक आती है और उस पर कहते हैं कि आपका कैशबैक लगा है, आप इस पर जाके अपना कैशबैक ले लीजिए, इस लिंक पर क्लिक करिए। तो दूसरी चीज़ वो फ्रॉड लिंक होगी और वो कभी भी आपको क्लियर नहीं करेगी कि आपका कैशबैक वहाँ से मिला है या फिर नहीं मिला है। आपको लिंक पहचानने के लिए मैं कई सारे पीछे वीडियो बना चुका हूँ, आई बटन में मिल जाएंगी, देख लीजिए कैसे उससे पहचानी जाती है फ्रॉड लिंक्स वगैरह। तीसरी चीज़, आपको हमेशा अपने बैंक अकाउंट डिटेल्स को मतलब सबसे छुपा के रखना है। UPI pins, bank account details, मतलब कोई आपसे पूछे डायरेक्टली वो आपको नहीं बताना है। चौथी चीज़ ये है कि आपको किसी के कहने पर कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं करनी है। अब वो क्या होगा भाई, मैंने एक वीडियो बनाई है, आपको ध्यान होगा एनी डेस्क के ऊपर, तो वो ऐसी एप्लीकेशंस होती हैं जो कोई कह देता है कि आप अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लीजिए और उसके बाद होगा आपके फ़ोन की स्क्रीन जो दूसरे के जो बंदा आपको हैक करना चाहता है उसके फ़ोन की स्क्रीन पर शो हो जाएगी और वो जैसे ही आपके पास ओटीपी भेजेगा या फिर आपके कार्ड को एक्सेस करने की कोशिश करेगा तो ओटीपी वहाँ भी शो हो जाएगी, जिसके कारण आपको भी फ्रॉड हो सकता है। तो आप किसी के कहने पर भी कोई भी एप्लीकेशन आपके फ़ोन पर नहीं रखना। पांचवा चीज़ ये है, चाइनीज़ एप्लीकेशन आप बिल्कुल भी मत रखिए किसी के भी कहने पर। मैं आपको रियली बता रहा हूँ, आप चाइनीज़ एप्लीकेशन से जितना बचेंगे उतना ही आप ज़्यादा सेफ रहेंगे।
और एडवांस छठी।
मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ कि आपके अगर एटीएम से कोई फ्रॉड हो जाता है तो इसके लिए जैसे ही आप एटीएम जाते हैं और जिसमें आप अपना कार्ड स्वैप करते हैं ना, उस कार्ड के पीछे आगे देखिए एक हरे हरे कलर का मतलब बॉक्स टाइप का होगा या फिर कह सकते हैं एक स्ट्रिप टाइप की लगी होगी। तो सबसे पहले आप उसे पकड़ के देखिए, हिला के देखिए, अगर वो बाहर आ जाता है इसका मतलब कोई स्कैमर आपके साथ स्कैम कर रहा है। और जैसे ही आप पिन डालते हैं ना वहाँ पर ऊपर की तरफ देखिए कोई कैमरा वगैरह तो नहीं है या फिर ऐसा कोई डिवाइस तो नहीं लगा है जो कि मूवमेंट को चेक कर रहा है आपकी उंगलियों की। तो ऐसी ये कुछ टिप्स हैं जिसके जरिए आप हर प्रकार के फ्रॉड से बच सकते हैं। इवन के वी आई के वाई सी के फ्रॉड से तो आप बच ही सकते हैं। तो बताएं मेरे कमेंट्स में कैसी लगी आपको ये वीडियो। अगर आपके साथ कोई भी फ्रॉड हुआ है तो मुझे डिस्क्रिप्शन में मुझे ज़रूर बताइए, मैं आपसे कांटेक्ट करूंगा और मैं आपसे बात करता हूं। अगर आपके पास कोई कॉल रिकॉर्डिंग है तो मुझे Instagram पे शेयर कीजिए, मैं उसके साथ भी आपसे बात करने की कोशिश करूँगा। तो बताइए कमेंट्स में कैसी लगी आपको ये वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना। चैनल पर नए जुड़े हैं इसे सब्सक्राइब कर लीजिए कैसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। तो बस यही था पूरी वीडियो में, कल मिलते हैं।